स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study plus में। और आज आपके बीच में मैं लेके आऊँ यहाँ पर उत्तराखंड जीके की पार्ट सेवन वीडियो, जिसमें हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जिन्हें हम यहाँ पर एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। तो पहली बार चैनल पर आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को कीजिए एक्टिवेट आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आज का, कामदाह पर्वत कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा पौड़ी। ठीक है, कामदाह पर्वत कहाँ स्थित है? पौड़ी में स्थित है। अगला प्रश्न है, ऊन नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। राज्य में ऊन नगरी के नाम से जो प्रसिद्ध है ऑप्शन में से इसका सही आंसर हो जाएगा मुनस्यारी। मुनस्यारी में भोटिया लोगों द्वारा बहुत से भेड़ पाए जाते हैं। उन भेड़ों के द्वारा जो उनके बाल होते हैं उनसे ऊन बनाया जाता है, तो ऊन नगरी के नाम से इसे प्रसिद्ध है। ठीक है, अगला है <clears throat> क्षेत्रफल के घटते क्रम के आधार पर राज्य के निम्नलिखित जनपदों का सही क्रम है। तो आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा किसका है, फिर सबसे कम किसका है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सी। तो हम इसको देखते हैं यहाँ पर। <clears throat> जो तीसरा वाला है उत्तरकाशी, पहला है उत्तरकाशी का हो जाएगा तुम्हारा आपका, ठीक है, उत्तरकाशी सबसे ज़्यादा है। उसके बाद चमोली का है, उसके बाद पिथौरागढ़ का है, फिर पौड़ी का है, फिर नैनीताल का। ठीक है, तो उत्तरकाशी जिला जो था आ, वो बनाया गया था 1960 में, पिथौरागढ़ भी 1960 में और चमोली भी 1960 में। उसके अलावा पौड़ी जो बनाया गया था वो अठारह सौ उनचालीस में बना दिया गया था और उसका नैनीताल अठारह सौ इक्यानवे में बनाया गया था। ठीक है, चलिए आगे है, राज्य में कुल राज्य की कुल पाँच विधानसभा सीटों में कितनी सीटें एससी की हैं? तो एससी की जो कुल विधानसभा सॉरी कितनी लोकसभा सीटों में से, पाँच लोकसभा सीटों में से कितनी एससी के लिए सुरक्षित है? तो लोकसभा सीट पूछ रहा है तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक, वो भी अल्मोड़ा में है अभी फ़िलहाल, और उसमें अजय टमटा जी जो है वो भी हमारे सांसद हैं। ठीक है, चलिए आगे है, उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? उत्तराखंड के जो प्रथम राज्यपाल थे वो थे सुरजीत सिंह बरनाला। ठीक है, सुरजीत सिंह बरनाला जो थे ये प्रथम राज्यपाल थे, यानी कि अंतरिम विधानसभा के हम कहें, क्योंकि पहले तो चुनाव नहीं हुए थे उस समय तो डायरेक्ट बनाया गया था, तो अंतरिम चुनाव जो अंतरिम हमारी विधानसभा बनी थी तो उसमें सुरजीत सिंह बरनाला प्रथम राज्यपाल चुने गए थे। ठीक है, अगला है, स्वतंत्रता के समय कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? स्वतंत्रता के समय जो कुमाऊं कमिश्नर थे वो डब्ल्यू डब्ल्यू फिनले थे। डब्ल्यू डब्ल्यू फिनले 1943 में बनाए गए थे और 1947 तक यह जो थे हमारे कुमाऊं के कमिश्नर रहे थे। ठीक है, अगला प्रश्न है, राज्य सेवा में एस सी, एस टी और ओ बी सी को आरक्षण दिया गया है। एस सी, एस टी और ओ बी सी को जो आरक्षण दिया गया है वो है 19, 4 और 14। ठीक है, तो 19 है आपका एस सी का, एस टी का 4 और 14% ओ बी सी को आरक्षण दिया गया है। अगला है, निम्नलिखित में कौन हिमालय की बेटी नामक पुस्तक के लेखक हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राधा भट्ट। राधा भट्ट द्वारा किताब लिखी गई हिमालय की बेटी, बहुत बार पूछा भी गया है।
अगला है गौरा देवी का संबंध किस आंदोलन से रहा है, ठीक है। गौरा देवी का जो संबंध रहा है वह रहा है किससे, चिपको आंदोलन से। अब चिपको आंदोलन के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। चिपको आंदोलन अगर हम कहें कि विश्व भारत में सबसे पहले जो आंदोलन शुरू हुआ था यह राजस्थान से शुरू हुआ था एक्चुअल में। उसका विस्तृत रूप हमको देखने को मिलता है चमोली के चिपको आंदोलन में, ठीक है। और उसके बाद एपिको आंदोलन एक हुआ था, एपिको आंदोलन, और ये एपिको आंदोलन कर्नाटक में हुआ था, चिपको आंदोलन के ही तर्ज पर हुआ था, ठीक है। तो चिपको आंदोलन काफ़ी फेमस रहा है, तो उत्तराखंड में हम इसको चिपको आंदोलन के नाम से जानते हैं, ठीक। तो <clears throat> अब हम इसमें आगे बात करें कि गौरा देवी द्वारा यह आंदोलन चलाया गया था 1974 में, ठीक है। 1974 में चमोली जनपद से इसको शुरू हुआ था, ठीक है। गौरा देवी को इस कार्य के लिए 1986 में 1986 में उन्नीस सौ छियासी में वृक्ष मित्र पुरस्कार दिया गया था। क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। यह आंदोलन अवैध एवं अंधाधुंध कटाई को रोकने के लिए चलाया गया था और इसमें जो आंदोलन में इनकी सहायता की थी या और लोग जो उनके सपोर्ट में आए थे उनमें प्रमुख नाम आता है आपका सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट, ठीक। सुंदरलाल बहुगुणा ने हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा दिया था और 1977 में एक नारा चिपको आंदोलन द्वारा भी दिया गया था जिसका नाम था क्या है, जंगल के उपकार, मिट्टी पानी और बयार, जिंदा रहने के आधार, ठीक है। 1987 में चिपको आंदोलन को सम्यक जीविका पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड में सबसे अधिक जनसंख्या किस जनजाति की है? तो वर्तमान में थारू जो है कुमाऊं में और जो निवासरत है कुमाऊं में और गढ़वाल में दोनों में सर्वाधिक जनजाति वाली अब सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति यहाँ पर है, ठीक है। उसके बाद जौनसारी आती है दूसरे नंबर पे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अगला है जौलजीबी मेला किस नदियों के संगम पर स्थित है? जौलजीबी मेला जो है यह काली नदी और गोरी नदी के संगम पर स्थित है। जौलजीबी मेला की हम बात कर रहे हैं, इसकी शुरुआत 1914 में की गई थी, ठीक है। इसकी शुरुआत 1914 में हुई थी। माना जाता है कि गजेंद्र बहादुर नाम के व्यक्ति ने इनकी शुरुआत की थी। आ, तो जौलजीबी मेला जो लगता है मार्गशीर्ष संक्रांति में 14 नवंबर से 19 नवंबर तक का ये लगता है। भोटिया व्यापार से संबंधित मेला है। स्थानीय उत्पादों का भी बहुत अच्छा मेला है। इसके अलावा भोटिया लोग जो तिब्बतियन थे वो भी यहाँ पर अपना सामान बेचते थे, ठीक है। तो प्राचीन समय में घोड़े का व्यापार भी इस मेले में बहुत अधिक होता था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है, उत्तराखंड का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर टोटल इसका क्षेत्रफल है। अगला प्रश्न है ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये लिखा है डॉक्टर आर एस टोलिया ने, ठीक है, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल।
अगला प्रश्न है, उत्तराखंड प्रदेश में कौन सी फसल की पैदावार नहीं होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नारियल। नारियल जो है यह तटीय प्रदेशों का एक प्रमुख फसल है। नारियल यहाँ पर बोया नहीं जाता, यानी कि आपको दक्षिण भारत में समुद्र के तटीय किनारों में यह अधिक प्राप्त होता है, ठीक है। अगला है, उत्तराखंड में सिंगचू चुंगना ग्लेशियर किस जनपद में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, पिथौरागढ़। सिंगचुंगना ग्लेशियर कहाँ है? पिथौरागढ़ में स्थित है। कविता में पहाड़ किसकी रचना है? ठीक है, कविता में पहाड़ जो रचना है इसका सही आंसर हो जाएगा चारुचंद्र चंदोला द्वारा यह लिखी गई है। अगला है, रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर जिले सृजित किए गए थे। इसका सही आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ सतानबे में। 1997 में तीन जिले बनाए गए, जिसमें रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर तीन जिलों को गठित किया गया था, जिसमें से बागेश्वर अल्मोड़ा पिथौरागढ़ से निकाल के बनाया गया था। अल्मोड़े से ही निकाल के गया बनाया गया था, क्योंकि अल्मोड़ा की एक तहसील हुआ करती थी पहले बागेश्वर, फिर उसको अलग कर दिया गया। चंपावत पिथौरागढ़ से काट के बनाया गया था और रुद्रप्रयाग जो था वो आपका टिहरी से काट कर और थोड़ा चमोली के हिस्से को काट के बनाया गया था, ठीक है। अगला किस जिले में सर्वाधिक गांव स्थित है? सर्वाधिक गांव जो है यह पौड़ी जिले में स्थित है। अगला प्रश्न, गढ़वाल मंडल का मुख्यालय है। गढ़वाल मंडल का मुख्यालय पौड़ी में सन 1840 में बनाया गया था, 1840 में इसको मुख्यालय बना दिया गया था, ठीक है। राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब से लागू की गई थी? राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था सन 1874 से अभी तक लागू है, यानी कि पटवारी व्यवस्था की हम जो बात कर रहे हैं, राजस्व पुलिस व्यवस्था। पटवारियों का सृजन ट्रेल द्वारा, कमिश्नर ट्रेल द्वारा किया गया था 1819 में, लेकिन इसमें पटवारियों का सिर्फ सृजन किया गया था, उनको राजस्व पुलिस व्यवस्था में नहीं बनाया गया था। सन 1874 में तत्कालीन कमिश्नर रैमजे के समय में यहाँ पर राजस्व पुलिस व्यवस्था की शुरुआत की गई, जो अभी भी चल रही है, ठीक है। अगला है, निम्न जिलों व तहसीलों में कौन सा सम्मिलित नहीं है? घनसाली, टिहरी घनसाली सही है, देहरादून विकासनगर सही है, चमोली मोरी गलत है और पिथौरागढ़ बेरीनाग सही है। तो मोरी जो है वो उत्तरकाशी में स्थित है, इसलिए इसका सही आंसर जाएगा सी। अगला है, निम्न जिलों व ब्लॉकों में कौन सम्मिलित नहीं है? अल्मोड़ा सल्ट सही है, हरिद्वार गरुड़ ये गलत हो जाएगा और उत्तरकाशी पुरौला सही है और चमो चमोली थराली सही है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसमें उत्तर हो जाएगा हरिद्वार गरुड़। गरुड़ जो है वो बागेश्वर की तहसील है। अगला है, निम्न जिलों में सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? ठीक है, तो सबसे कम क्षेत्रफल वाला जो जिला हो जाएगा इसमें से ये हो जाएगा चंपावत, ठीक है। चंपावत का क्षेत्रफल जो है वो इन जिलों में सबसे कम है। अगला है, तृतीय विधानसभा के लिए महिलाएं चुनी गई थी, ठीक है। तृतीय विधानसभा के लिए जो महिलाएं चुनी गई थी इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पाँच, ठीक है। तो चार चार पाँच पाँच करके चुनी गई थी। पहले द्वितीय में आपके चार चार थी, फिर तृतीय और चौथे में पाँच पाँच थी, ठीक है। अगला प्रश्न हो जाएगा इसमें, आगे बढ़ते हैं, पवार शासकों की प्रथम राजधानी कहाँ थी? तो पवार शासकों की जो प्रथम राजधानी थी चांदपुर गढ़ी थी चमोली के, ठीक है। पहले चांदपुर गढ़ी थी, वहाँ से फिर ये देवलगढ़ आई, देवलगढ़ से फिर श्रीनगर आई और श्रीनगर से फिर जाके यह टिहरी गई थी, ठीक है। तो इसमें जो आपका यहाँ पर चार के चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहले वो चांदपुर गढ़ी थी, उसमें भानु प्रताप वहाँ का शासक था। कनकपाल जब गढ़वाल आया तो कनकपाल को अपने सत्ता सौंप के धान वो चले गए थे, सन्यासी हो गए थे कहते हैं। उसके बाद कनकपाल ने पवार वंश की स्थापना चांदपुर गढ़ी से की। उसके बाद अजय पाल ने यह राजधानी चांदपुर गढ़ी से देवलगढ़ में स्थानांतरित करी, ठीक है। देवलगढ़ के बाद वो अपनी राजधानी ले गया श्रीनगर। श्रीनगर में कहते हैं कि 1515 में श्रीनगर को बसाया गया और 1517 में वह श्रीनगर अपनी राजधानी ले गया। उसके बाद जब अंग्रेज़ों का यहाँ पर आगमन हुआ, अंग्रेज़ों ने 1815 में गोरखाओं से निजात दिलाई, तो गोरखाओं के बदले में, निजात दिलाने के बदले में उन्होंने श्रीनगर अपने पास रख लिया और टिहरी में नई राजधानी की शुरुआत होती है आपके सुदर्शन शाह के द्वारा 1815 में। तो चार की चार राजधानियाँ यहाँ पर दी हुई हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन जौनसारी गायक हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो जौनसारी गायक हैं वो हैं आपके सभी, ठीक है, हो जाएगा जगत राम वर्मा, फकीरा चौहान और नंदलाल भारती। अगला है गलत युग्म का चयन कीजिए। गलत युग्म है एरीज ऑब्जर्वेटरी नैनीताल, ठीक है, और भारतीय पेट्रोलियम संस्थान पौड़ी, ये गलत हो जाएगा। Kedar wild life sanctuary Rudraprayag और ठीक हो गया, उत्तरकाशी बॉर्डर में है। सोना नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पौड़ी, ठीक है, ठीक है। तो इसका जो गलत आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, तो इसका गलत आंसर हो जाएगा भारतीय पेट्रोलियम संस्थान, ये देहरादून में स्थित है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये पौड़ी हो जाएगा, ठीक है। अब रुद्रप्रयाग और चमोली में ये जो केदारनाथ वन्यजीव विहार में आपको बताया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये चमोली और रुद्रप्रयाग में स्थित है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा फैक्ट मैं आपको बताता हूँ। केदारनाथ वन्यजीव विहार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है इसके बारे में आपको बताता हूँ, क्योंकि ये 1972 में स्थापित है। एक तो बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, कई बार आता है। ये जो है राष्ट्रीय जो आपका वन्यजीव विहार है, सबसे बड़ा वन्यजीव विहार भी केदारनाथ वन्यजीव विहार ही है, ठीक है। नौ सौ सत्तावन दशमलव दो जीरो वर्ग किलोमीटर इसका टोटल क्षेत्रफल है। इसके अलावा क्या है कि कस्तूरी मृग को बचाने के लिए सबसे पहले शुरुआत 1972 में की गई, उसको बचाने के लिए ही इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की स्थापना यहाँ पर की गई थी, ठीक है। तो केदारनाथ वन्यजीव विहार कहाँ है? चमोली और रुद्रप्रयाग में फैला हुआ है, ठीक है। तो उन्होंने रुद्रप्रयाग दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। पौड़ी गलत हो गया, केदार, ठीक है। एरीज ऑब्जर्वेटरी नैनीताल में है, ठीक है, तो हम जानते हैं। सोना नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है सोना नदी के आसपास पौड़ी जिले में फैला हुआ है, ठीक है, जो 1987 में बनाया गया था और ये पौड़ी के आसपास फैला हुआ है। अगला है गलत युग्म का चयन करना है हमको। नंदा देवी नेशनल पार्क उत्तरकाशी में है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क नैनीताल में है, अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पिथौरागढ़ में है, या आपका बिनसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अल्मोड़ा में है। तो उसका गलत जो हो जाएगा फर्स्ट वाला है, इसका आंसर जो है गलत फर्स्ट वाला है। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान जो है इसकी स्थापना 1982 में चमोली में की गई थी, ना कि उत्तरकाशी में, ठीक है। तो चमोली में इसकी स्थापना की गई है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के बारे में बता दूं, 1936 में बनाया गया था हेली नेशनल पार्क के नाम से, और तत्कालीन एशिया का सबसे पहला नेशनल पार्क है, 1936 में बनाया गया था। नैनीताल और चमोली पौड़ी में सॉरी फैला हुआ है, ठीक है। इसके अलावा अस्कोट वन्यजीव विहार की बात करते हैं। अस्कोट वन्यजीव विहार 1986 में पिथौरागढ़ में बनाया गया था, ठीक है, 1986 में अस्कोट वन्यजीव विहार, ठीक है। सर्वाधिक कस्तूरी मृग देखने को कहाँ मिलते हैं? अस्कोट वन्यजीव विहार में देखने को मिलते हैं। इसके बाद है Binsar wildlife sanctuary. Binsar wildlife sanctuary की स्थापना 1988 में की गई थी और यह अल्मोड़ा में है, ठीक है। कहाँ स्थित है यह? अल्मोड़ा के पास स्थित है, कसार देवी के पास। अगला है Uttrakhand राज्य का शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद कहाँ है, ठीक है। तो शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना जो की गई थी यह की गई है नरेंद्र नगर में, ठीक है। अगला है गढ़वाली समाचार पत्र के संपादक कौन थे? गढ़वाली समाचार पत्र के जो संपादक थे इसका सही विशंभर दत्त चंदोला, ठीक है। इसके बारे में जानते हैं। गढ़वाली समाचार पत्र देहरादून में प्रकाशित प्रथम गढ़वाली भाषा का मासिक अखबार माना जाता है, ठीक है, जो 1905 से लेकर उन्नीस सौ बावन तक चला। गढ़वाली अखबार का रजिस्ट्रेशन नंबर कई बार पूछा जा सकता है क्योंकि नया है, ठीक है, कई बार पूछा जा सकता है। 304 इसका था, ए तीन सौ चार इसका जो था 4 है, ए तीन सौ चार जो है इसका आ, क्या था, गढ़वाली का रजिस्ट्रेशन नंबर था, ठीक है। आ, इसके अलावा गढ़वाली समाचार पत्र के जो प्रथम अंक में सत्यशरण रतूड़ी ने अमर कविता जो लिखी थी उठो गढ़वालियों, ठीक है, वही बार पूछा था कि उठो गढ़वालियों किसकी कविता है, सत्यशरण रतूड़ी की है। तो गिरिजादत्त नैथानी, तारादत्त गैरोला, विशंभरदत्त चंदोला, इन्होंने क्रमशः इसका संपादन किया था, ठीक है। तो उन्नीस सौ पाँच में यह बना था, ठीक है, मतलब आ, उस समय 1905 में छप के यह इसका प्रकाशन शुरू कर दिया गया था। अगला है इकतीसवां प्रश्न है, गढ़वाली पखाना कृति के रचनाकार कौन है? तो गढ़वाली पखाना कृति के रचनाकार हैं यह हो जाएंगे आपके शालिग्राम वैष्णव। अगला, श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? तो श्रीनगर की स्थापना, अब यहाँ पर हम बात करें कि इसके हिसाब से बी इसलिए इसमें दिया हुआ है क्योंकि उसमें ऑप्शन नहीं है। महिपति शाह ने की थी। एटकिंसन कहते हैं कि श्रीनगर की स्थापना तेरह सौ अट्ठावन के आसपास कर दी गई थी। उसके बाद भी महिपति शाह के समय में बहुत ज़्यादा उस समय बहुत केंद्र बिंदु रहा, ठीक है। तो एटकिंसन के हिसाब से इसका आंसर महिपति शाह ही है, ठीक है। अगला है, किस नदी को पुराणों में कौमुदी कहा गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका खोह नदी। खोह नदी कोटद्वार में बहती है, ठीक है। और इसको प्राचीन समय में क्या कहा गया पुराणों में, इस कौमुदी कहा गया है। भोटांतिक बोली में सालीपुली क्या है? तो भोटांतिक बोली में सालीपुली जो है यह एक आभूषण है, ठीक है। आभूषणों को भोटांतिक बोली में सालीपुली कहा जाता है। तो दोस्तों यह होती है आज की वीडियो जिसमें हमने बात की थी कुछ 34 क्वेश्चन की, ठीक है। तो अगर आपको।